आज हम लोग इस लेक्ट्चर में सम इंपॉटेन्ट कंपॉण्स पढ़ें इसके पहले वन तिन कंपॉण्स पढ़ा जिया था जो क्रास्टेंट के लिए आज भी क्रास्टेंट के लिए ठीक है अब आये दिस सबसे पहले बिलीचिंग पाउडर पहा जाएगा निम्बर एक म बिलीचिंग पाउडर का है कि वह सीयल के फार्मुला reality अब appelle लिखा नागी ये एक विलीघ उनलक साथ के सथ घ्राइद सब्सक्राइन अब आते हैं प्रपरिट प्राइटी इट इज लाइट एलो कलर्ड पावडर मतलब ब्लीचिंग पोडर क्या है लाइट एलो कलर्ड पावडर है दूसरा इफेक्ट आफ इज इज पावडर का ताप का प्रभाव पड़ता है तो बन जाएगा, CACO3 और Klourine gas निकल जाएगा क्या निकल जाएगा ? TO 2, when it is so, the reaction with acid तो इसे ध़र ध्यान लखना आपको , auf the acid के साथ अब क्रिया में अगर ए ΕHCL थो CACO2 है outta Klock टिक अगर Stos4 है तो CS3 АS4 बन जाएगा, Hans 2 निकल जाएगा जल बनेगा अब यह स्ट्यो स्पोर में अगर डाइलूट रखते हैं ध्यान रखेंगे CACL2 भी बनेगा CACL2 बनेगा और यह CACL2 अनिस्टेबल है तूट जाता अब आते हैं अक्सिडाजिंग प्रापर्टी सो करने के लिए जो कंपाउंट नेशन आक्सिजन दे रहा है यह आक्सिडाजिंग प्रापर्टी सो करता है अब क्या करता है सोडियम आर्सेन आइट एन थ्री सोडियम आर्सेन बदल देता है और रिखेंगे लिखने के CO2,CACL2,CACL,A3A3,A3SO4 बने जाए इसको टोटल को आप जोड लेंगे यहां पर जोडने के बाद आयेगा उसको लिक लिदे गा टिक क्या आएगा इसमें CO2,C आजाएगा, एरो, CACL2 आजाएगा, प्रस एन ने 3, एस ओ फोर आ जाएगा, ठीक है, इसका यूज, ब्लीचिंग, ब्लीचिंग पावडर, जो है, ब्लीचिंग एजेंट जैसा यूज कर सकते हैं, एज डिस इंफेक्टेंट्स जैसा यूज कर सकते हैं, जर्म को मारने के रि तो किया बना है और साथ में जल की नमी रहेगी यहां भी चीज बना है आमोनियम कलराइड के लिए किसी बेस के साथ करा देंगे तो अमोनिया गैस बन जाएगा साल्ट बनेगा और जल निकल जाएगा अब जो जो इस आमोनिया के साथ ये जल मौजूद है उस जल को सुखाने के लिए और ड्र IOD करने के लिए हम क्या amoniya की सफुखाने के लिए उसimmune उसमें क्या है, Only COO is used, Calcium Oxide ही उसके हैं ध्याम लगेंगे, क्यों कि अमोनिया के साथ Calcium Oxide के लिया नहीं करता है, इसको यूज करते हैं, लिगने हाली लिखा है, S2O4AV-dial agent है, CACL2 और P2-5, यह भी जल को अवजार करते हैं, लेकिन नो लिखा है, विकास इट रियक्ट भी थे अरेस्थिरी तो कि यह इसलिए नहीं यूज किया जाते हैं क्योंकि यह अमोनिया से क्रिया कर लेते हैं और अमोनिया को एक समाप कर लेते हैं जैसे अरेस्थिरी अगर रिस्टोसफोर से क्रिया करेगा तो अमोनियम संफेट बन जाएगा मैंटल नाइट्राइट का अगर आप हाइडर नाइट्रायट करा तो आम़ोनियागास अगर 54 नम्रay बाईडलिस साप यह जो है इसके अगर हैट्रोजन के साथ कराते हैं आयरन इस पर कैटालिस्ट है इसकी पस्तिम कराते हैं अमोनियागाइस बन जाएगा इसको अगर बेस्ट बन जाएगा इसको अगर इसको अगर बेस्ट के साथ कराते हैं तो सोडियम का रूट प्लस अमोनियागाइस यह बन जाएगा निगे अब आते हैं जो अमोनिया की प्रापर्टी इटीज क्लरलेस इस्ट्रांग इसमेल्स गैस है इसको सुखने पर आखों में आशू आ जाते हैं इसलिए इसको कहते हैं क्या करते हैं टीयर गैस भी कहा जाता है अब आते हैं अगर अमोनिया की प्रिया आक्सीजन के साथ कराते हैं तो नाइट्रोजन गैस निकल जाता और जल बन जाता है अगर इसको अमोनिया को जल के साथ करिया करते हैं अमोनियम को लाइड बन जाएगा और इसनों तिरिक सा हGold and gas, न्टिक रगानियम, मैगनिसीं, इफेक्टर 07 अगर आटरिसीएड कर दो ग्रम करते हैं तो न्यट्रिक अक्साइड अक्साइड बन आमोनिया का जो reaction है उसको भी ध्यान रखेंगे 10 number में 10 number में reaction with क्या हो जाएगा reaction with Cl2 आमोनिया की अबकरिया Ammoniya की अबकरिया Cl2 के साथ कराते है तीन पार तो condition है ध्यान लखेंगे अगर ये Ammoniya की अबकरिया Cl2 के साथ कराते है इसको अगर XS में रखते हैं, तो बन जाएगा 6-N-A-S-4-C-L बन जाएगा, 6-N-A-S-4-C-L प्लस यानि N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2-N-2- इसके लावाद दो कंपाउंडर बचे हैं, जो अगली लेक्चर में आपको बता दिये जाएगा.